सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम किसी दवा के बारे में नहीं, एक खून की जांच, एक blood test के बारे में जानेंगे, जिसके लिए मुझे आपके कई बार कमेंट भी मिले हैं कि सर इस टेस्ट के बारे में आप डिटेल बताइए। वह टेस्ट है CBC, complete blood count. यह एक प्रकार की ऐसी खून की जांच है जो लगभग सभी डॉक्टर द्वारा ज़्यादातर लिखी जाती है। लेकिन जब ये जांच लिखी जाती है तो कुछ सवाल दिमाग में आते हैं कि इस जांच को क्यों लिखा है, किन किन बीमारियों के डायग्नोसिस के लिए इस जांच को लिखा जाता है, इस जांच को किस तरह से पढ़ते हैं, किस किस प्रकार की रीडिंग इस जांच में आती है, और भी इसके अलावा कई छोटे मोटे सवाल दिमाग में आते हैं। उन सभी को हम इस वीडियो में कवर करेंगे, जिससे कि CBC के रिलेटेड सभी जानकारी आपको मिल सके। तो बिना समय गंवाए वीडियो के आगे बढ़ाते हैं, लेकिन उससे पहले यदि आप वीडियो पे पहली बार हैं, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही वीडियो को लाइक और share करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। CBC blood test, जिसे complete blood count test कहते हैं, यह एक प्रकार की ब्लड की टेस्ट है, खून की जांच है, जिसमें हमारे खून में उपस्थित सेल्स जैसे आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट, इनके बारे में जानकारी मिलती है, जिससे कि डॉक्टर को बीमारी के डायग्नोसिस में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलती है। अगर जाने इस CBC को डॉक्टर के द्वारा क्यों एडवाइस किया जाता है, क्यों करवाने की सलाह दी जाती है, तो इसमें सबसे पहले यदि कोई व्यक्ति अपना जनरल चेकअप करवाने आया, हेल्थ चेकअप करवाने आया है, तो उस समय CBC की जांच लिखी जाती है, जैसे कि उसके ब्लड में उपस्थित सेल्स की क्वांटिटी को जाना जा सके। उसके अलावा कोई व्यक्ति है जिसको बहुत ही ज़्यादा फीवर हो रहा है, डेंगू का फीवर हो, मलेरिया फीवर हो, उस समय CBC लिखी जाती है। किसी व्यक्ति को अगर खून की कमी शरीर में हो गई हो तो वो खून की कमी किस कारण से हुई है, उस कारण को जानने के लिए, किसी को कमजोरी लग रही है, थकान हो रहा है, तो उस स्थिति को पहचानने के लिए, कोई व्यक्ति है जिसको बॉडी में स्वेलिंग आ रही है, सूजन है, तो सूजन के कारण को जानने के लिए, किसी को स्किन पर अगर नीले चकत्ते हो गए हो तो उस समय इसे लिखा जाता है। किसी को अगर बहुत ही ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही हो, चाहे वो एक्सीडेंटल वजह की वजह से हो या कोई महिला हो जिसको पीरियड्स के दौरान ब्लीडिंग हो या वेजाइनल ब्लीडिंग किसी भी कारण हो रही हो, तो उस समय कितना ब्लड लॉस हुआ है उसको जानने के लिए इसे लिखा जाता है। साथ ही किसी व्यक्ति को अगर किसी मेडिसिन से कोई ट्रीटमेंट चल रहा हो, कोई बड़ी बीमारी का इलाज चल रहा हो, तो उस बीमारी में दवा देने पर कितना असर हो रहा है, कितनी ब्लड सेल कंट्रोल में आ रही है, क्या उसकी रीडिंग हाई से नॉर्मल हो रही है, यह सभी देखने के लिए, साथ ही किसी दवा का साइड इफेक्ट मरीज में होता है तो उसको देखने के लिए यह CBC जांच डॉक्टर के द्वारा लिखी जाती है। CBC की जांच में किन किन ब्लड सेल के बारे में पता चलता है, साथ ही उनकी नॉर्मल रेंज क्या होती है, अगर इसको जाने तो इसमें RBC, red blood cell, WBC, white blood cell तथा प्लेटलेट, इन सभी के बारे में जानकारी मिलती है। साथ ही आरबीसी के अंतर्गत हीमोग्लोबिन, MCV, MCH, MCHC तथा RDW, इन सभी के बारे में जानकारी मिलती है। और ये सभी आरबीसी की साइज़, उसकी क्वांटिटी तथा उसकी जो रेशियो है उसके बारे में डिटेल बताते हैं। जो डब्ल्यूबीसी है उसके अंतर्गत neutrophils, lymphocytes, monocyte, eosinophils, basophils, इनकी जानकारी मिलती है। अगर इन सभी के नॉर्मल रेंज की बात करें, क्या किसकी नॉर्मल रेंज होती है, तो सबसे पहले आरबीसी की जानते हैं। तो आरबीसी की जो नॉर्मल रेंज है, मेल तथा फीमेल सभी की रेंज अलग अलग होती है, मैं अलग अलग बताऊंगा और जो कॉमन होती है उसके लिए कॉमन बताऊंगा। तो आरबीसी की मेल में जो रेंज होती है वो होती है 4.3 से लगाकर 5.9 मिलियन और फीमेल में होती है 3.5 से लगाकर 5.5 मिलियन। यहाँ पर एमसीवी 80 से लगाकर 100 होता है, एमसीएच 27 से लगाकर 31 होता है, एमसीएचसी 32 से लगाकर 36 होता है और आरडीडब्ल्यू 10.3% से लगाकर 15.3% तक होता है। यह तो आरबीसी की नॉर्मल रीडिंग रही। अगर डब्ल्यूबीसी की रीडिंग की बात करें तो ये साढ़े चार हज़ार से लगाकर ग्यारह हज़ार नॉर्मल रेंज होती है। हीमोग्लोबिन की नॉर्मल रेंज मेल्स तथा फीमेल में अलग होती है और साथ ही कुछ सर्कमस्टेंसेस के अकॉर्डिंग अलग अलग होती है। यहाँ पे कॉमनली जो रेंज है उसको जान लेते हैं। मेल में 13 से लगाकर 17 होती है और फीमेल में 12 से लगाकर 16 होती है। और प्लेटलेट की अगर बात करें, जिसको लगभग आप सभी जानते हैं, आप सभी को पता है, 1.5 लाख से लगाकर 4 लाख तक होती है। तो इस प्रकार से इनकी नॉर्मल रीडिंग होती है। इनसे अगर कम या ज़्यादा आए तो कुछ प्रकार की बीमारी होने की संभावना है, इसीलिए CBC करवाई जाती है। इसकी नॉर्मल रेंज से उनको कंपेयर करके कौन सी बीमारी है उसके बारे में पता लगाया जाता है। अब कौन सी सेल कम आए तो क्या बीमारी होती है, कोई सेल ज़्यादा आ जाए तो क्या बीमारी होती है, उसके बारे में जानें तो यदि आरबीसी, हीमोग्लोबिन तथा हीमोक्रिट्स इनकी में से किसी की रेंज लो आए, जो नॉर्मल से कम आए, तो उस समय व्यक्ति में एनीमिया की बीमारी हो सकती है, कोई न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी हो सकती है, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो सकती है या फोलेट की कमी हो सकती है, या फोलिक एसिड के नाम से भी जानते हैं। इन सभी बीमारियों की संभावना होती है जब नॉर्मल से कम रेंज में होती है। और जब इसकी हाई रेंज होती है तो उस समय एरिथ्रोसाइटोसिस नाम की बीमारी होने का डर रहता है, जिसमें खून का थिकनेस बढ़ जाता है। साथ ही डिहाइड्रेशन के कारण इसकी रीडिंग हाई आ सकती है, शरीर में पानी कमी हो जाती है। इसके अलावा हार्ट डिजीज़ या किडनी डिजीज़ के संकेत हो सकते हैं। कोई हैवी स्मोकर है तो उसमें हाई रीडिंग हो सकती है और ब्लड कैंसर के संकेत भी यह देता है। अगर किसी को डब्ल्यूबीसी की काउंट नॉर्मल से कम आई है तो हो सकता है वो बहुत ही ज़्यादा अल्कोहल ले रहा हो, उसका लीवर डैमेज होने की स्थिति में गया हो, स्प्लीन किसी की डैमेज हो गई, एनलार्ज हो गई हो, तो इन स्थिति में इसकी काउंटिंग लो आती है। और डब्ल्यूबीसी की जो हाई काउंटिंग है वो मुख्य रूप से इन्फेक्शन की वजह से आती है, जो आप सभी को पता है। यह इन्फेक्शन एक्यूट तथा क्रोनिक दोनों प्रकार का हो सकता है, मतलब नया तथा पुराना कोई भी हो उसमें इसकी रीडिंग हाई आती है। एलर्जिक इन्फेक्शन किसी को हुआ हो, किसी को बोन मेरो में इन्फेक्शन हुआ हो, इम्यून सिस्टम का डिसऑर्डर हुआ हो या ऑटो इम्यून डिसऑर्डर हुआ हो, तो इन सभी में इसकी हाई रीडिंग आती है। और प्लेटलेट अगर नॉर्मल से कम आए तो प्रेगनेंसी में ये कम हो सकती है, साथ ही किसी कीमोथेरेपी चल रही है तो प्लेटलेट की संख्या कम हो सकती है। साथ ही अगर प्लेटलेट की संख्या हाई आए तो उस समय आयरन डेफिशिएंसी हो सकती है, बोन मेरो का डिसऑर्डर हो सकता है और ब्लड डिसऑर्डर की हाई रिस्क हो सकती है और व्यक्ति में कार्डियोवास्कुलर कॉम्प्लिकेशन भी हो सकते हैं। मतलब व्यक्ति में हार्ट के संबंधित बीमारियों के संकेत भी हो सकते हैं या हार्ट डिजीज उसे हुई हो। इस तरह की अलग-अलग रीडिंग के अकॉर्डिंग बीमारी को डॉक्टर द्वारा डायग्नोसिस किया जाता है। यह इसकी बिल्कुल ही बेसिक जानकारी मैंने आपको बताई है। अगर पूरी डिटेल में आप जानना चाहते हैं तो जो ब्लड में उपस्थित सेल है इन सभी की फंक्शनिंग की जानकारी होना आपको आवश्यक है। यदि आप इसके लिए मुझे कमेंट करते हैं कि सर ब्लड में जो सेल्स उपस्थित है उसकी कंप्लीट फंक्शनिंग का वीडियो बनाइए, तो आपके लिए मैं ज़रूर से वीडियो बनाऊंगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। यह वीडियो आपको कैसा लगा, क्या कुछ नई जानकारी आपको मिली, मुझे कमेंट बॉक्स में जोर से बताएं। आप थे अपने दोस्त मोहित दाधीच के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine.